आज की recipe super healthy, super tasty, एकदम चटपटा है। इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा। Welcome to my channel, मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं mix veg paratha और बिना फटे एकदम सिंपल तरीके से आज पराठे बनाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही bell icon ज़रूर दबा दें ताकि रेसिपी का अपडेट आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले हमें सब्जियां ले लेनी है। तो यहाँ पर जो आपको सब्जियां पसंद हो वो ले लीजिए। मैंने यहाँ पे पत्ता गोभी, फूल गोभी, बीन्स, गाजर और बीट और हरी मिर्ची ली है। और इन सब सब्जियों को आप चाहें तो ग्रेट करके भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पे इसे ग्राइंड करके बनाऊंगी। तो मैंने यहाँ पे सात से आठ बीन्स ले लिए हैं और इसे भी हम इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में कट करके मिक्सी के जार में डाल देंगे। और फूल गोभी जो था उसकी मैंने चार से पाँच छोटी छोटी डंडियाँ ले ली है और पत्ता गोभी का जो छोटा सा टुकड़ा होता है वो ले लिया है और एक गाजर लिया है, एक छोटा सा बीट ले लिया है और तीन हरी मिर्ची ले ली है। इसके अलावा हम इसमें अदरक, हरी मिर्ची, प्याज और लहसुन भी डालेंगे, लेकिन उसे हम बाद में डालेंगे। इन सब सारी चीज़ों को हम पहले ग्राइंड कर लेते हैं और आपको ग्राइंड करते टाइम इस बात का ध्यान रखना है, मिक्सर को डायरेक्ट नहीं चलाना है, आपको चलाना है, रुक जाना है, थोड़ा सा चलाना है, रुक जाना। इस तरीके से करने से सब्जियां एकदम जैसे हम कद्दूकस करते हैं, ग्रेट करते हैं ना, चॉप करते हैं, एकदम वैसा होगा। अगर आप ज़्यादा चला देंगे तो ये फिर एक बार में पेस्ट बन जाएगा, तो हमें पेस्ट नहीं बनाना है। और जो बीट है उसे हम कद्दूकस करके डालेंगे। मैं इसमें पीस नहीं रही हूँ। और देखिए सारी सब्जियों को बिना पानी के इस तरीके से मैंने रफली ग्राइंड कर लिया है। अब इसे हम एक बोल में निकाल लेंगे। और अगर आपके पास ग्राइंडर ग्राइंडर में नहीं इसे करना चाहते हैं तो आप इसे कद्दूकस करके भी बना सकते हैं या फिर चॉपर होती है उसमें भी चॉप करके बना सकते हैं। और ये वाला काम सबसे आसान होता है ग्राइंडर में करके बनाना, तो आप एक बार इसे इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा। अब इसमें क्या करेंगे, हम सारी सब्जियों को थोड़ा सा निचोड़, क्योंकि सब्जियों में बहुत ज़्यादा पानी होता है, तो यहाँ पर हमें सारी सब्जियों को एक बार ऐड कर लेते हैं, फिर इसे हम थोड़ा सा निचोड़ लेंगे। तो बीटरूट को मैंने कद्दूकस कर लिया, एक प्याज को भी चॉप कर लिया है, हरा धनिया ले लिया है, अदरक और लहसुन ले लिया है, उसे भी मैंने कद्दूकस करके ले लिया और एक छोटी चम्मच अदरक, एक छोटी चम्मच लहसुन ले लिया है और एक छोटा और हरा धनिया ले लिया है। इन सब सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। तो इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हाथों को दबाते हुए, ताकि इसमें जितना सारा मॉइस्चर है वो निकल जाए, पानी बहुत निकलेगा इसमें। तो इस तरीके से हमें निचोड़ लेना है और इसे हम एक साइड में रखते जाएंगे। इस तरीके से इसका सारा जूस निकल जाएगा। तो हम जूस को फेंकेंगे नहीं, आप चाहे तो उसे आटा लगा सकते हैं या फिर कोई भी रायता या फिर छाछ में आप इसे यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन न्यूट्रिशन है इसमें, तो आप फेंके नहीं है, या फिर आटा लगा के पराठे भी बना सकते हैं इसके। तो यहाँ पर देखिए सारी सब्जियों को मैंने अच्छी तरीके से एक बोल में डाल दिया है। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे, जो रेगुलर मसाले हैं वही हम ऐड करने वाले इसमें लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और मिर्ची यहाँ पे आप थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि इसमें पहले से हमने हरी मिर्ची डाली है तो मैंने आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची डाली है, आधी छोटी चम्मच धनिया और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। नमक स्वाद अनुसार ऐड करेंगे। इसी के साथ इसमें जीरा पाउडर डालेंगे और थोड़े से साबुत जीरा डालेंगे। तो आधी छोटी चम्मच जीरा लिया है और एक छोटी चम्मच भर के हम लेंगे कसूरी मेथी मेथी के सूखे पत्ते इस तरीके से हाथों से क्रश करके डाल देंगे, थोड़ा सा कलौंजी डालेंगे और इन सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। उससे पहले हम इसमें डाल देंगे जो चने होते हैं ना, इस तरीके से जो भुने हुए चने होते हैं, इसे हम थोड़ा सा पीस लेंगे, उसके बाद इसमें ऐड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर उबला हुआ आलू भी डाल सकते हैं। मैंने दो चम्मच भुने चने का पाउडर ले लिया है। आप यहाँ पे उबले हुए आलू ले सकते हैं, बेसन को भून के ले सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको बाइंडिंग के लिए बेसन या फिर भुना चना का पाउडर आपको ऐड करना होगा, या फिर आप आलू भी ले सकते हैं, लेकिन उबाल के लिए। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और जब तक ये मिक्स हो रहा है तब तक आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आप मुझे कौन सी सिटी या कौन सी गांव से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको thank you बोल सकूं। और यहाँ पर मसाले सारे मिक्स हो गए। अब आटा लगाएंगे तो यहाँ पर मैंने दो कप गेहूं का आटा ले लिया है। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के टाइट आटा लगा के तैयार करेंगे। क्योंकि यहाँ पर स्टफिंग वाला पराठा बना रहे हैं तो आटा थोड़ा आप टाइट ही लगाइए, नहीं तो आटा जब हम बेलेंगे ना तो सारे चिपक जाएंगे, स्टफिंग सारा बाहर निकल जाएगा। तो जब भी आप पराठे भरवा पराठा बनाते हैं तो आपको आटा थोड़ा टाइट ही लगाना होगा इस तरीके से। अब इसके हम थोड़े नींबू से बड़े साइज़ के बॉल बना लेंगे और इसे हम बेल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पराठे जितने बड़े बनाने हो उतने साइज़ के आप बॉल निकाल लें और थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे और इसे हम बेल लेंगे। तो आपको यहाँ पे दो तरीके मैं बताऊंगी कि आप जिस तरीके से पराठा बेलेंगे तो बिल्कुल भी फटेगा नहीं, दोनों तरीका परफेक्ट है। जब भी आप कोई भी पराठा बनाते हैं तो क्या होता होगा ना, इसके स्टफिंग या तो एक तरफ रह जाती हुई या फिर फट के बाहर निकल जाता है। लेकिन ये जो तरीका है आप इसे फॉलो करेंगे तो आपके पराठे बहुत अच्छे बनेंगे, बिल्कुल भी फटेंगे नहीं, स्टफिंग भी चारों तरफ फैल के रहेगी। ऐसा जब आप खाएंगे तो मुंह में ऐसा बाइट नहीं आएगा कि जो हम सिर्फ आटा खा रहे हैं, उसके अंदर स्टफिंग ज़रूर आपके मुंह में बाइट आएगा। तो यहाँ पर रोटी की तरह मैंने बेल लिया है। अब हम स्टफिंग रखेंगे। स्टफिंग थोड़ा सा नहीं रखेंगे, थोड़ा ज़्यादा ही रखेंगे ताकि हम जब खाएँ तो पता चले कि इसके अंदर फिलिंग है। और पहला तरीका है कि ट्रायंगल शेप में आप बना सकते हैं इस तरीके से। और जब ये आप इसे अच्छी तरीके से सील करें तो हाथ हल्के हाथों से दबाते हुए अच्छी तरीके से सील करें। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे और इसे हम बेल लेंगे। बेलते टाइम इस बात का ध्यान रखें कि आपको चारों तरफ बेलन घुमाना है, एक ही जगह कंटिन्यू नहीं करना है, नहीं तो स्टफिंग क्या होगा निकल जाएगा। और हाथ अब एकदम हल्के हाथों से ही इसे बेलना है।
ये तो पहला तरीका था। और दूसरा तरीका है जिसे आप स्क्वायर शेप में बना सकते हैं, वो भी बहुत आसान है, बिल्कुल भी फटेगा नहीं। तो उसी तरीके से हमें रोटी बेल लेना है, इसके ऊपर स्टफिंग रखेंगे, स्टफिंग को थोड़ा सा फैला देंगे हाथों से इस तरीके से और इसे हम साइड से इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। जिस तरीके से वीडियो में आपको देख रहे हैं इस तरीके से हमें सील कर देना है। और इसके ऊपर थोड़ा सा हम सूखा आटा और थोड़ी सी कलौंजी लगा देंगे, इसे देखने में बहुत अच्छा लगेगा। टोटली ऑप्शनल है, आप हरा धनिया भी लगा सकते हैं। और इसे बेल लेंगे और इस तरीके से गरम तवे के ऊपर डाल के हम सेक लेंगे। और जब इस तरीके के स्टफिंग वाले पराठे बनाते हैं तो तवा थोड़ा सा मोटा लीजिए और जब पराठा एक तरफ से कुक हो जाए फिर इसे पलट लेंगे और दूसरी तरफ से इसे अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। अब इसके ऊपर मैं तेल डाल के इसे सेक रही हूँ, आप चाहे तो बटर या घी डाल के भी इसे अच्छी तरीके से सेक लीजिए। और थोड़ा सा इसे हमें दबा देना है और दबाने से क्या होगा, एकदम कुरकुरा और करारा सा पराठा बन के तैयार होगा। इस तरीके से अगर आपके पास प्रेशर है, पराठा प्रेशर, तो उससे कर लीजिए, नहीं तो कोई भी पलटा या फिर चम्मच से भी आप इसे दबा के सेक सकते हैं। तो एकदम क्रिस्पी करारा पराठा हमारा बन के तैयार हो गया। इसी तरीके से हम सारे पराठे बना के तैयार कर लेंगे। और ये गर्मा गर्म चाय के साथ बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है, कुरकुरा सा एकदम चटपटा सा है, क्योंकि स्टफिंग में हमने बहुत सारे मसाले यूज़ किए हैं जिसकी वजह से, और सब्जियां भी है, तो हमारा पराठा एकदम चटपटा सा बन के तैयार हो गया है। इसे मैंने दही और हरी धनिया की चटनी के साथ सर्व किया है। आप इसे जैसे भी खाना चाहे खा सकते हैं, खाली भी खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बना है। देखिए एकदम करारा सा। इसकी स्टफिंग भी आपको मैं दिखा देती हूँ, चारों तरफ एकदम फैल के गई है, ऐसा नहीं कि एक जगह रह गया है। आप इस प्रोसेस से बनाएंगे तो पराठे एकदम अच्छे बनेंगे। एक बार ट्राई ज़रूर करें। वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो ज़रूर करें। Bye bye, thank you for watching.